केंद्र सरकार ने 18 से 22 सितंबर को संसद का विशेष सत्र बुलाया है। बीते गुरुवार को केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि विशेष सत्र की पाँच बैठकें की जाएँगी। राजनीतिक मामलों की कैबिनेट समिति ने विशेष सत्र बुलाने का निर्णय लिया है और इसकी विधिवत जानकारी संसद को दी है। वहीं इंडिया टुडे के मुताबिक इस विशेष सत्र के दौरान एक देश, एक चुनाव, समान नागरिक संहिता और महिलाओं के आरक्षण के मुद्दे पर विधेयक पेश करने के अनुमान जताया गया है। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने विशेष सत्र को लेकर कहा कि अमृतकाल के बीच संसद में सार्थक चर्चा और बहस की उम्मीद है। एक देश, एक चुनाव के तहत लोकसभा चुनाव और अलग अलग राज्यों के विधानसभा चुनाव को एक ही समय पर कराया जाएगा। पहले भी कई दफा इस कानून को लाने पर विचार किया गया। इस बारे में विधि आयोग से अध्ययन भी किया गया है। साथ ही बता दें कि कांग्रेस की अगुवाई में विपक्षी गठबंधन जब भविष्य की रणनीति तय करने में जुटा था तो केंद्र सरकार ने बीते गुरुवार को संसद का विशेष सत्र बुलाने की घोषणा कर सभी को चौंका दिया। इसके बाद राजनीतिक सरगर्मी बढ़ गई है। ये सत्र 18 से 22 सितंबर तक चलेगा। सत्र के एजेंडे के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन सरकार इसमें महिला आरक्षण और एक देश एक चुनाव जैसे विधेयक ला सकती है। संभावना ये भी है कि ये सत्र नए संसद भवन में हो। ऐसे में देखना रोचक होगा कि उद्घाटन कार्यक्रम का बहिष्कार करने वाले विपक्षी दल इस सत्र में आते हैं या नहीं। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने एक्स पर पोस्ट में कहा कि संसद का विशेष सत्र सत्रहवीं लोकसभा का तेरहवां सत्र और राज्यसभा का दो सौ इकसठवां सत्र 18 से 22 सितंबर तक बुलाया जा रहा है, जिसकी पाँच बैठकें होंगी। अमृतकाल के दौरान संसद में सार्थक चर्चा और बहस की आशा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के नौ वर्षों में पहली बार ऐसा विशेष सत्र बुलाया गया है। इस सरकार ने 30 जून 2017 की मध्य रात्रि को जीएसटी शुरू करने के लिए लोकसभा और राज्यसभा का विशेष संयुक्त सत्र आहूत किया था। हालाँकि इस बार ये पाँच दिन का पूर्ण सत्र होगा, जिसमें दो सदनों की अलग-अलग बैठकें होंगी, जैसी सामान्य सत्रों में होती है। सामान्य तौर पर वर्ष में संसद के तीन सत्र बजट, मानसून और शीत होते हैं। सूत्रों ने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी की जन्मतिथि के अगले ही दिन से बुलाए गए इस सत्र में सरकार लोकसभा व राज्यसभाओं जैसे प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होने वाले सदनों में महिलाओं के लिए आरक्षण और लोकसभा, विधानसभाओं व स्थानीय निकायों के चुनाव के एक साथ कराने संबंधी विधेयक ला सकती है। वहीं इस पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने मुंबई में कहा कि मुझे लगता है कि शायद ये थोड़ी घबराहट का सूचक है। ये उसी तरह की घबराहट है जब मैंने संसद भवन में बोला था, उसी तरह की घबराहट जिसके कारण उन्हें मेरी संसद सदस्यता रद्द करनी पड़ी थी। मुझे लगता है कि ये घबराहट इसलिए है क्योंकि ये मामले प्रधानमंत्री के बहुत करीब हैं। जब भी आप अदानी मामले को छूते हैं तो प्रधानमंत्री बहुत असहज हो जाते हैं और घबरा जाते हैं। वहीं कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने आरोप लगाया कि मानसून सत्र खत्म होने के तीन हफ्ते बाद पांच दिन के विशेष सत्र का उद्देश्य खबरों के चक्र को मैनेज करना, मुंबई में जारी इंडिया गठबंधन की बैठक और अदानी के मामले में नए तथ्य उजागर होने से संबंधी खबरों से निपटना है, लेकिन संयुक्त संसदीय समिति यानी कि जेपीसी की मांग संसद के बाहर और अंदर गूंजती रहेगी। वहीं इस पर शिवसेना की नेता प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा कि देश के सबसे महत्वपूर्ण उत्सव गणेश चतुर्थी पर विशेष सत्र का आयोजन दुर्भाग्यपूर्ण है और हिंदू भावनाओं के विरुद्ध है।